तो अभी तक आपने जितने भी कंसेप्ट्स पढ़े हैं उन पर बेस्ड एक Concept Test है। इसमें हमें गिवन है कि एक बैलून है जो कि स्फेरिकल है और उसका वॉल्यूम एक कांस्टेंट रेट से चेंज हो रहा है या फिर बढ़ रहा है, और हमें कुछ कंडीशंस गिवन है कि इनिशियली बैलून की रेडियस 3 यूनिट्स है एंड 3 सेकेंड्स के बाद उसकी रेडियस 6 यूनिट्स हो जाती है। तब हमें टी सेकेंड के बाद उसकी रेडियस फाइंड करनी है। तो पहले मैं इस क्वेश्चन को एक्सप्लेन कर देता हूं कि माना ये एक बलून है and initially when t is equal to 0 तो इसकी रेडियस है वो 3 यूनिट्स है। अब सिंस इसका वॉल्यूम बढ़ रहा है तो वॉल्यूम किसकी वजह से बढ़ रहा होगा? क्योंकि इसकी रेडियस बढ़ रही होगी। तो अब क्वेश्चन में गिवन है कि जो इसका बैलून का वॉल्यूम है वह एक कांस्टेंट रेट से इंक्रीज हो रहा है, मतलब वॉल्यूम कुछ ऐसा हो गया होगा यदि हम उसको t is equal to 3 seconds पर देखें और ये गिवन है कि t is equal to 3 seconds पर उसकी रेडियस 6 यूनिट है, तब हमें टाइम t second पर उसकी रेडियस फाइंड करनी है। तो अब आप इस क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करने की ट्राई कीजिए। So please pause the video here and take 5 minutes to solve this question. I hope आप में से काफी स्टूडेंट्स ने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया होगा। तो चलिए अब इसका सॉल्यूशन डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन में गिवन था कि जो बैलून का वॉल्यूम है वह एक कांस्टेंट रेट से इंक्रीज हो रहा है। अब यदि हम वॉल्यूम को v से रिप्रेजेंट करें तो ये गिवन है कि वॉल्यूम में चेंज एक पॉजिटिव नंबर होगा जो कि हमने k assume किया है, यानी कि dv upon dt is equal to k। अब हम जानते हैं कि जो स्फीयर का वॉल्यूम होता है वह होता है four by three pi r cube, जहां r sphere की रेडियस होती है। तो हम इसे लिख सकते हैं d by d t of four by three pi r cube is equal to k, and इसे हम आगे सिंप्लीफाई करके कुछ इस तरह से लिख सकते हैं। एंड आप देख सकते हो कि अब हमें एक डिफरेंशियल इक्वेशन मिल गई है और हमें सिंस r की वैल्यू फाइंड करनी है तो यहाँ जो r and t है वो दोनों ही वेरिएबल है और हमें इस इक्वेशन को सॉल्व करके r की वैल्यू फाइंड करनी है। तो चलिए अब हम ये चेक करते हैं कि इसे हम वेरिएबल सेपरेबल मेथड से सॉल्व कर सकते हैं या नहीं। तो इसके लिए हम वेरिएबल्स को सेपरेट करते हैं। तो हम देखते हैं कि हमें इक्वेशन मिलती है four pi r square d r is equal to k into d t.
इसका मतलब हम वेरिएबल्स को सेपरेट कर सकते हैं। तो अब अगली स्टेप ये है कि हम दोनों साइड इंटीग्रेशन करेंगे। तो ये इक्वेशन कुछ इस तरह की हो जाएगी। एंड जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमें एक इक्वेशन मिलेगी four pi r cube is equal to three into K T plus C. And यह एक जनरल इक्वेशन होगी, इसे हमने इक्वेशन नंबर वन अज्यूम किया है। अब सिंस हमें आर की वैल्यू निकालनी है एट the time T, तो हम क्या करेंगे, तो जो इनिशियली कंडीशन दे रखी है यानी कि when t is equal to zero तो आर की वैल्यू थ्री होगी। जब हम इन दोनों वैल्यूज को इक्वेशन वन में पुट करेंगे तो वहां से हमें c की वैल्यू मिलेगी 36 पाई। अब यदि आप इक्वेशन नंबर वन को देखोगे तो उसमें दो आर्बिटरी कांस्टेंट हैं, एक तो c है जिसकी वैल्यू हमें मिल चुकी है 36 पाई और दूसरा है k। तो k की वैल्यू हम कैसे निकालेंगे, हमें एक और कंडीशन गिवन है कि थ्री सेकंड के बाद बैलून की जो रेडियस है वो सिक्स यूनिट हो जाती है, यानी कि when t is equal to three r की वैल्यू सिक्स होगी। जब हम इन दोनों वैल्यूज को इक्वेशन वन में पुट करेंगे तो हमें k की वैल्यू मिलेगी जो कि हमें मिलेगी 84 पाई। यहां ध्यान रखने वाली बात यह है कि हमने c की वैल्यू 36 पाई यूज की है। तो अब आप देख सकते हो कि हमें c एंड k दोनों ही आर्बिटरी कांस्टेंट्स की वैल्यू मिल चुकी है। C की वैल्यू 36 और k की वैल्यू 84 पाई जब इक्वेशन वन में पुट करेंगे तो हमें इक्वेशन मिलेगी r is equal to 63t plus 27 pi की होल पावर वन बाई थ्री। तो इस तरह ये हमें आंसर मिल गया है जो कि ये बताता है कि t second के बाद बैलून की रेडियस कितनी होगी। I hope आप सभी को इस टॉपिक के सारे कंसेप्ट्स अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे। तो इस टॉपिक की समरी इस प्रकार है कि हमने इस टॉपिक में वेरिएबल सेपरेबल मेथड के बारे में पढ़ा, जिसमें हमने ये सीखा कि हम variable separable type differential equation को कैसे सॉल्व करते हैं, और इसमें हमने दो टाइप के सॉल्यूशंस को सीखा है, general solution and particular solution. अब आपको अपनी बुक के ये सभी क्वेश्चंस सॉल्व करने हैं।